हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 27 मार्च 2019 और यह हमारी 112वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। चलते हैं क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में किसे एशियन रिच लिस्ट 2019 में शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है हिंदुजा फैमिली। हिंदुजा फैमिली को एशियन रिच लिस्ट 2019 में शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। यह फैमिली इस लिस्ट में लगातार छठी बार शीर्ष पर है। इनकी कुल संपत्ति 25.2 अरब पाउंड है। तो आपको इतना हिंदुजा फैमिली के बारे में याद रखना है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, इसमें दूसरे नंबर पर हैं लक्ष्मी मित्तल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2019 की रिपोर्ट में भारत का कौन सा स्थान है? तो इसका सही ऑप्शन है छिहत्तरवा। हाल ही में आई ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2019 में भारत का स्थान है छिहत्तरवा। भारत ने दो स्थान की वृद्धि कर इस वर्ष छिहत्तरवें स्थान पर आया है। इस लिस्ट में स्वीडन पहले स्थान पर है, उसके बाद है स्विट्जरलैंड। दोस्तों आपको बता दें ये रिपोर्ट विश्व आर्थिक फोरम ने जारी की है। तो आपको डब्ल्यू ई एफ यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी विश्व आर्थिक फोरम के बारे में बता दें, इसकी स्थापना 1971 में क्लाउस श्वाब ने की थी। तो इतना आपको इस रिपोर्ट के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में फिनटेक कॉन्क्लेव 2019 कहाँ आयोजित किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है नई दिल्ली। नई दिल्ली में फिनटेक कॉन्क्लेव 2019 आयोजित किया जा रहा है। इसका उद्घाटन भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने किया है। फिनटेक की हेल्प से बड़ी संख्या तक वित्तीय सेवाएं उपलब्ध करवाई जाती हैं। आपको बता दें इस कॉन्क्लेव को नीति आयोग द्वारा किया जा रहा है और नीति आयोग को हम पहले योजना आयोग के नाम से जानते थे। तो इतना आपको याद रखना है, नीति आयोग द्वारा फिनटेक कॉन्क्लेव 2019 नई दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। MadhyaPradesh का कौन सा एयरपोर्ट देश के तीसरे स्थान पर आया है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। हाल ही में इंदौर एयरपोर्ट जो MadhyaPradesh का एयरपोर्ट है, यह देश में तीसरे स्थान पर है। सुविधाओं के लिहाज से देश में तीसरे नंबर पर आया है। पहले स्थान पर है भुवनेश्वर और दूसरे स्थान पर है चंडीगढ़ एयरपोर्ट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में MadhyaPradesh के किस जिले में सी बी एस ई सीबीएसई का रीजनल सेंटर खोला जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। हाल ही में भोपाल में सीबीएसई का रीजनल सेंटर खोला जाएगा। यह सेंटर खुलने से स्कूलों की संबद्धता, मान्यता, परीक्षा मार्कशीट में कुछ गलतियाँ का निवारण इस सेंटर से किया जाएगा। अभी तक सीबीएसई से जुड़े सारे काम अजमेर केंद्र से किए जाते थे, पर अब भोपाल से किए जाएंगे। दोस्तों, बात आई है भोपाल की, तो आपको बता दें हाल ही में दो दिवसीय आईसीएआई का सम्मेलन भोपाल में आयोजित किया जा रहा है। तो इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किस राज्य में zero double one three nine five eight nine one double zero helpline number जारी किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. हाल ही में Madhya Pradesh में राज्य शिक्षा केंद्र और इंडस एक्शन संख्या ने ये हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। इससे पेरेंट्स एडमिशन से संबंधित जानकारी ले सकते हैं। आपको बता दें, जो गरीब बच्चे, आरक्षित वर्ग आदि के जो बच्चे होते थे, उन्हें प्राइवेट स्कूल एडमिशन देने से आनाकानी करते थे, जिसके कारण Madhya Pradesh में यह नंबर जारी किया गया है। दोस्तों, अब बात आई है Madhya Pradesh की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको Madhya Pradesh के बारे में बता दें। Madhya Pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। Madhya Pradesh की मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल। दोस्तों, मैप में ये जगह Madhya Pradesh को दर्शाती है, तो इतना आपको Madhya Pradesh के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किस महिला को वर्ल्ड एलो 2019 चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है नेहा उपाध्याय। हाल ही में नेहा उपाध्याय को वर्ल्ड येलो 2019 चुना गया है। अमेरिका की येल यूनिवर्सिटी द्वारा दुनिया में 16 एल लोगों को चुना गया है। इन्हें 4 महीने की एकेडमिक और लीडरशिप ट्रेनिंग दी जाएगी। आपको बता दें, नेहा उपाध्याय दिल्ली की रहने वाली हैं और ये दिल्ली में एक एनजीओ चलाती हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार देश का सबसे गरीब जिला कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है अलीराजपुर। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार अलीराजपुर देश का सबसे गरीब जिला है। आपको बता दें, यह रिपोर्ट यूनाइटेड नेशन द्वारा जारी की गई है। इसके अनुसार गरीब राज्यों के मामले में Madhya Pradesh भारत में फोर्थ स्थान पर है और सबसे गरीब जिला है अलीराजपुर। दोस्तों, अब बात आई है अलीराजपुर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको अलीराजपुर के बारे में बता दें। झाबुआ से 17 मई 2008 को अलग करके जिला बनाया गया। 2007 में भावरा गांव का नाम बदलकर चंद्रशेखर आजाद नगर रखा।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में Madhya Pradesh में यूको बैंक का कार्यकारी निदेशक किसे बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अजय व्यास। हाल ही में अजय व्यास को यूको बैंक का कार्यकारी निदेशक बनाया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में इंडियन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है दिल्ली। हाल ही में दिल्ली में इंडियन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट शुरू हुआ है। इसमें पीवी सिंधु और श्रीकांत भाग ले रहे हैं। दोस्तों, अब बात आई है दिल्ली की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको दिल्ली के बारे में बता दें। दिल्ली के गवर्नर हैं अनिल बैजल और दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। दिल्ली को 1911 में भारत की राजधानी बनाया गया। मैप में ये जगह दिल्ली को दर्शाती है, तो इतना आपको दिल्ली के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किसे राष्ट्रीय रक्तवीर सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है गोल्डी अरोरा। हाल ही में गोल्डी अरोरा को राष्ट्रीय रक्तवीर सम्मान से सम्मानित किया गया है। यह अवार्ड इन्हें शहीद दिवस पर हिमाचल प्रदेश में दिया गया है। रक्तदान करने पर इन्हें यह सम्मान दिया गया है। आपको बता दें, गोल्डी अरोरा Madhya Pradesh के बीना तहसील के रहने वाले हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में पाकिस्तान ने किस कॉरिडोर को मंजूरी प्रदान की है? तो इसका सही ऑप्शन है शारदा मंदिर। हाल ही में पाकिस्तान ने शारदा मंदिर कॉरिडोर को मंजूरी प्रदान की है। ये मंदिर पीओके में स्थित है। यह मंदिर 5000 साल पुराना है और भारत द्वारा इस मंदिर तक कॉरिडोर बनाने जाने की मंजूरी पाक भेजी गई थी, जिसे पाकिस्तान ने मंजूरी प्रदान कर दी है। इससे पहले करतारपुर कॉरिडोर तक पाक ने मंजूरी प्रदान की है। तो आपको याद रखना है, पाकिस्तान ने हाल ही में शारदा मंदिर पर मंजूरी प्रदान की है। दोस्तों, अब बात आई है पाक, पाकिस्तान की, तो आपको मैप में पाकिस्तान के बारे में बता दें। मैप में ये जगह पाकिस्तान को दर्शाती है। पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद, करेंसी है पाकिस्तानी रुपया और पाक के प्रधानमंत्री हैं इमरान खान। तो इतना आपको पाकिस्तान के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।